नमस्कार दोस्तों, India ab bolega news चैनल में आप सभी का स्वागत है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh yada ने पूर्वांचल की दो महत्वपूर्ण सीटों से अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। चर्चा में रही Jaunpur लोकसभा सीट से सपा ने बाबू सिंह कुशवाहा को टिकट दिया है, जिनका मुकाबला बीजेपी के कृपा शंकर सिंह से है। और वहीं Jaunpur जिले की मछली शहर लोकसभा सीट से पूर्व सांसद तूफानी सरोज की बेटी प्रिया सरोज को मैदान में उतारा है। इन दो सीटों पर सपा ने रणनीति के तहत प्रत्याशी उतारे हैं। प्रिया सरोज पेशे से सुप्रीम कोर्ट की वकील हैं और युवा मतदाताओं में पैठ बना सकती हैं। बता दें कि समाजवादी पार्टी ने जौनपुर से बाबू सिंह कुशवाहा को टिकट दिया है। कुशवाहा इससे पहले बहुजन समाज पार्टी में रह चुके हैं और दलित पिछड़े वोट बैंक पर अच्छी पकड़ मानी जाती है इनकी। बाबू सिंह कुशवाहा पर मायावती सरकार के दौरान एनआरएचएम घोटाले का आरोप लगा था, लेकिन अब वे सियासी चौसर पर फिर बैठ रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें सपा ने टिकट दिया है। बाबू सिंह कुशवाहा पूर्व बसपाई हैं और मायावती के कभी करीबी रह चुके हैं। माना जा रहा है कि पिछड़ों को एकजुट करने के लिए Jaunpur सीट से उन्हें उतारा गया है। यह भी कहा जा रहा है कि उनका असर आसपास की सीटों पर भी पड़ेगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।